सुबह सुबह का टाइम है और एक कप गरम चाय है। चाय के साथ बिस्किट हमने खाए हैं। तो ये वैसे देख सकते देख सकते हो और इसी को भी नाश्ता कराते हैं। सामने आप देख सकोगे जो हम ट्रैक्टर का मकान था वो गिर गया है, आपके सामने ढेरी हो गया और अभी भी बारिश चल रही है आपके सामने। तो भैंसों का जो मकान है, कच्चा मकान, वो भी गिर गया है, आप देख सकते हो, ये भी गिरने वाला है।
अस्सलाम welcome my YouTube Dilkash video vlog में आपको खुशामदीद करते हैं। तो आज की वीडियो करते हैं स्टार्ट। आप देख सकते हो सामने तीन दिन से लगातार बारिश हो रही है और आज बारिश को चौथा दिन हो गया है। रात दिन चल रही है, बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही। तो हमारे जो कच्चे मकान थे वो गिर गए हैं और पानी ज़्यादा हो गया है और पानी घरों में लगा है। ये आप देख सकते हो पीछे मेरे तरफ पानी पानी है और जो ये वाटर है, ये जो वाटर है इसमें पानी ज़्यादा हो गया है। ये पलट हो रहा था, इसको हम सुबह से लगे हुए तकरीबन हमको तीन घंटे हो चुके हैं इसको टाइट कर रहे हैं ताकि हम अपना बचाव कर सकें। तो आपको दिखाता हूँ। बारिश अभी भी चल रही है, तीन दिन लगातार बारिश चली है, आज चौथा दिन है बारिश को, आज भी चल रही है। सूरज निकल रहा नहीं है और आसमान में बादल ही बादल छाए हुए हैं, पता नहीं क्या होगा। लगता है सैलाब आ जाएगा। सूरत हाल सैलाब की हो चुकी है। फसल जो है हमारे वो पानी में डूब चुके हैं। कच्चे मकान थे, उनकी दीवारें और छतें भी गिर गई हैं। बारिश ने पानी का बहुत ज़ोर भरा है, पानी ने बहुत नुकसान कर दिया है। अभी भी बारिश चल रही है, हम शॉप पर भी नहीं जा सकते। तकरीबन दो दिन हो चुके हैं घर बैठे हैं। खाने पीने की अशिया जो वो भी कम पड़ गए हैं। बारिश रुक ही नहीं रही। ये बंदे लगे हुए हैं सुबह से सात बजे तक, इन्होंने ना चाय पी है ना नाश्ता किया है, सिर्फ अपने सिरों को महफूज कर रहे हैं ताकि घरों में पानी ना चला जाए। ये वाटर है, रुक इसका पानी रोकने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। अगर ये कोशिश ना करते रहे तो ये पानी हमको डूब कर रख देगा और जो हमारे घर हैं वो भी गिर जाएंगे। बारिश का पानी ज़्यादा है, वाटर का पानी रोकने की कोशिश जारी है। सकते हो ये हमने खुद अपनी मेहनत करके इसको मजबूत किया है। इसको शापर लगा के उसमें मिट्टी डाल के हमने खुद अपनी मेहनत की है। सुबह से बंदे लगे हुए हैं ताकि इसको मजबूत कर सकें, वरना ये जो पानी है वाटर आप देख सकते हो ये पूरी तरह पानी ज़्यादा हो चुका है और हमारे जो कच्चे मकान हैं वो तो बारिश ने गिरा दिए, अभी हमारे घरों में पानी चला जाएगा, इस वजह से अपनी कोशिश जारी कर रहे हैं। आप देख सकते हो सुबह से हम लगे हुए हैं, आहिस्ता आहिस्ता करके पानी को मजबूत कर रहे हैं।
आगे जो रास्ता है वो डूब चुका है, उसमें पानी खड़ा हो गया है। हम अभी बाइक भी नहीं निकाल सकते, बाइक भी हमारी जो फंस गई है। घर में जो भैंसे हमारी भैंसे खड़ी हुई थी, उनकी जगह पर इतनी कीचड़ आ चुकी है कि उनके जो पाँव से ऊपर कीचड़ है। तो हमारी जो बाइक के कमरों में खड़ी हैं, निकल नहीं सकती थी। आगे जो रास्ता है वो डूब गया है, बारिश चल रही है। आज चार दिन हो गए हैं बारिश को चल रही है, आपके सामने है।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ये पक्के तक इसको रिपेयर करेंगे, मजबूत करेंगे वाटर को। पक्के तक इधर कच्चा है, आपको दिखाता हूँ। ये सामने पक्का है, इसकी रिपेयर करते जा रहे हैं आगे आगे। आपको दिखाता हूँ आगे रास्ता जो हमारा है उसमें पानी आ गया है। ये हमने कल भी इसको मजबूत किया था। ये देख सकते हो, ये रास्ता है हमारा, इसमें पानी आ गया है। इधर से बाइक निकालना बहुत मुश्किल हो गया है। तो देखते हैं आज हम शॉप पर जाते हैं, बारिश रुकती है कि नहीं। अभी मैं बाहर
अभी टाइम हुआ ग्यारह बजकर काम कर लिया है। बस आगे जो पक्का रास्ता है उसी तक मजबूत है। ये जो कच्चा रास्ता है हमारा खेतों का, इस वजह से ये नीचे है। इस आप देख सकते हो पानी कितना हो गया है वाटर में, पलट हो रहा है पानी। तो पक्के तक इसको मजबूत करेंगे। ये पानी खड़ा हो गया है रास्ते में,
और देखते हैं ये कच्चा रास्ता है हमारे घर तक की तरफ़ तक और पक्के तक आपको दिखाते हैं। पक्का बहुत मज़बूत रास्ता है। ये कच्चा ही पानी पानी हो गया है सामने। पक्का रास्ता है हमारी ये विलेज की तरफ़ जाता है। मेहनती बंदे हैं सुबह से भैंसों का ये चारे का इसको हम बोलते हैं गा ये भैंसों के लिए करके आए हैं। विलेज के लोग बहुत ही मेहनती होते हैं और देख सकते हो आप, ये पक्का पक्के तक मज़बूत है, आप देख सकते हो, पानी बहुत है और ये कच्चा रास्ता है, हमारे घर की तरफ़ जाता है इधर तक और ये हमारा विलेज है। ये रास्ता हमारे विलेज की तरफ़ जाता है अंदर। ये हमारा गाँव है और पहाड़ी में ये हमारा गाँव है और इधर ये गाँव है। एक ये गाँव तकरीबन सात से आठ जो हमारे पड़ोसी गाँव हैं, इनका भी व्लॉग बनाऊंगा पूरे गांव का, इंशाल्लाह वो भी आपको दिखाएंगे। इनकी जो अंदर चल रहा है और रास्तों में पानी खड़ा हुआ है। जैसे ये धूप निकलेगी इंशाल्लाह आपको अपने विलेज का भी विज़िट कराएंगे। वाटर को मैं मजबूत करके आए हैं और बंदे भी थे साथ में। अभी हमारा खाना तैयार हो चुका है तो अभी मैं खाना खाता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करके खाना शुरू करते हैं। रोटी में क्या है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ।
अल्हम्दुलिल्लाह खाने में गंदम की गर्मा गर्म रोटी है और आलू की सालन है और साए मिर्चें हैं तो साथ में खाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आओ खाओ तो सत बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह।
एक बजकर और सूरज अभी तक नहीं निकला। मैं आया हूँ बाहर नहाने के लिए। नहाएंगे, कपड़े चेंज करेंगे, फिर देखते हैं सूरज निकलता है, बारिश आती है, चलते हैं शॉप के या नहीं चलते वो भी आपको दिखाते हैं। तो मैं अभी नहा लूँ। तो मैं अभी इस वाटर में नहाऊँगा। एक बजकर बीस मिनट और मैं नहा गया हूँ और बारिश भी चल रही है। बारिश अभी भी चल रही है आपके सामने। हल्की हल्की बारिश चल रही है तो मैं जा रहा हूँ घर की तरफ, कपड़े चेंज करेंगे फिर। हमारे घर का हाल कीचड़ कीचड़ है। पूरा पाँव अंदर चला जाता है कीचड़ में।
ये सामने ट्रैक्टर का मकान गिर गया था और ये कच्चा मकान था, गिर गया था। अभी भी बारिश चल रही है। मैं जाऊँ घर कपड़े चेंज करूँ। चेंज कर लिए, अभी टाइम हुआ है दो बजकर तो अभी भी बारिश चल रही है। ये मेरा भाई है छोटा, छत के कमरे की लिपाई कर रहा है। बजकर बीस मिनट और आप देख सकते हो बारिश अभी स्पीड लगाई हुई है। स्पीड में बारिश चल रही है। आपके सामने आपको दिख हमारी भैंसों का मकान गिर गया है। कच्चा मकान बारिश में गिर जाते हैं। बाकी हमारी जो पक्की जगह है वो अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर है। हमने इसका इधर जुगाड़ लगाया हुआ है ताकि ये जो दीवार है कमज़ोर है, गिर ना जाए, इसी लग से हमने इसको जुगाड़ लगा दिया है। इसको भी जुगाड़ कर दिया है और आपके सामने ये दीवार गिर गई है और बारिश अभी भी स्पीड में और लगता है बारिश नहीं रुकेगी। अभी भी हल्की हल्की बारिश हो रही है और सूरज भी नहीं निकला और लाइट भी नहीं आई बारिश की वजह से, तो अभी हम शॉप पर नहीं जा सकते इस वजह से। तो मेरी जो बैटरी है वो भी मोबाइल की लो हो चुकी है, तो अभी मैं इसको मोबाइल को चार्जर पे लगा देता हूँ। बारिश की वजह से बहुत मुश्किलात का सामना पड़ जाता है विलेज में। विलेज में अल्हम्दुलिल्लाह वो मुश्किलात नहीं होती, बारिश की वजह से जो सामान ले आते हैं हम सिटी से वो लेने में थोड़ी सी मुश्किलात आ जाती है, तो रास्ते ख़राब हो जाते हैं और बारिश चलती है लगातार, तो बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। आपको पता है मैं वीडियो बना रहा हूँ, तीन दिन से बारिश चल रही है, आज चौथा दिन है इस बारिश को। हम दो दिन से शॉप पर नहीं गए और हमारा जो खाने पीने के एशिया है वो भी ख़त्म हो चुके हैं, तो बारिश की वजह से जो हमारी लकड़ियाँ हैं वो भी गीली हो चुकी हैं इस वजह से तो आग जलाने में बहुत दिक्कत हो रही है, तो आग नहीं जल रही। जो लकड़ियाँ पड़ी थी वो भी गीली हो चुकी है, तो खाना पकाने में बहुत मुश्किलात होती है। देखते हैं आग जलेगी कि नहीं जलेगी। तो अभी मैं मोबाइल को चार्जर पर लगाता हूँ, तो मिलते हैं तकरीबन एक घंटे के बाद।
अभी टाइम हुआ है पाँच बजकर हो मेरी जो मोबाइल है उसके पच्चीस परसेंट चार्ज हो चुकी है। अभी भी बारिश चल रही है तो अभी हम आग जलाने की कोशिश कर रहे हैं। आधा घंटा हो चुका है। लकड़ी जो है हमारी वो गीली हो चुकी है, आपको दिखाते हैं। माचिस की मदद से इसको आग जलाने की कोशिश जारी है। तकरीबन आधा घंटा हो चुका है तो अभी इसको पखे की मदद से हवा का झलके लगाएँगे ताकि आग जल जाए और हम चाय करें। चाय करने के बाद इसी आग पर हम खाना पकाएँगे। तो ये बारिश में मुश्किलात का सामना करना पड़ता है।
विलेज में गैस की कोई सहूलत नहीं होती, लकड़ी भी जो है गीली हो जाती है, तो इस वजह से अल्हम्दुलिल्लाह कोई मसला नहीं। जैसे सूरज निकलेगा तो सारी मुश्किलात दूर हो जाएगी। जो चीकड़ है वो भी सूख जाएगी और हमारे जो सोलर हैं वो भी काम करने जाएंगे, रास्ते भी सूख जाएंगे। ये तो दो या तीन या पाँच दिन।
अल्हम्दुलिल्लाह आग भी जल गई है।
अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह साढ़े पाँच बज चुके हैं और हमारी चाय तैयार है। हम चाय पी के बाहर चलते हैं। अभी भी बारिश हल्की हल्की चल रही है। तो तो हमारे जो पड़ोसी गए थे सिटी सामान लेने, हमने भी उनको पैसे दिए हुए थे। जो कीमती सामान था, ज़रूरत का सामान था, वो भी हमने मंगवा लिया है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह
हम दो दिन से नहीं गए थे सिटी, तो हमारे पड़ोसी गए थे, उनको पैसे दिए थे। ये ज़रूरत का सामान लेकर आए, सब्ज़ी, चावल और दाल और घी। तो ये काम भी अल्हम्दुलिल्लाह हो गया।
एशिया थे वो भी हमने मंगवा लिए शहर से। तो अल्लाह खैर करेगा, सुबह जैसे ही सूरज निकलेगा और बारिश ना हुई तो सुबह हम चलेंगे अपने शॉप पर, तो रोज़ी भी करेंगे। आज तो सारा दिन बारिश चली है और सूरज निकला ही नहीं और बिजली भी ख़राब थी, तो आज को सारे दिन की मैं अपडेट देता रहा हूँ। तो अभी सूरज भी उतरने वाला है, तो वीडियो का करते हैं। तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़। तब तक के लिए।